नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Uttarakhand Achievers में। और आज हम आपके लिए लाए हैं कि जो परसों तक HNBGU का एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था उसकी एक्सपेक्टेड cut off कितनी जा सकती है। तो देखिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि जो पेपर था वो कैसा था, जिसमें मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन था वो किस प्रकार का था। तो आप सभी जानते हो पेपर था हमारा 200 नंबर का पेपर था, जिसमें 150 नंबर तो सबके लिए कॉमन थी। डेढ़ सौ मीन्स पचास नंबर की लैंग्वेज थी, चाहे आपने हिंदी चूज़ की हो चाहे इंग्लिश चूज़ की हो। फिर पचास की जीएस थी जिसमें करंट अफेयर्स ज़्यादा पूछे गए थे, और पचास नंबर की आपकी मैथ्स प्लस रीजनिंग थी। और आर्ट्स वालों के लिए अलग से आर्ट्स आया हुआ था पचास नंबर का, साइंस के लिए साइंस पूछी गई थी और कॉमर्स वालों के लिए कॉमर्स पूछी गई थी। तो कुल मिला के आपका 200 नंबर का पेपर था, जिसमें डेढ़ सौ नंबर सबके लिए कॉमन थी और 50 नंबर जो है आपके सब्जेक्ट वाइज थी। जो 50 नंबर थी वो सब्जेक्ट वाइज थी। ये तो आपका पेपर का पैटर्न था। अब देख लीजिए, बात करते हैं कि पेपर में था क्या क्या। जैसे देख लीजिए, पेपर अलग अलग क्वेश्चन से भरा हुआ था, जिसमें डिफ़िकल्ट भी थे और मॉडरेट भी थे। तो देख लेते हैं, जैसे आर्ट का क्वेश्चन है कि ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ स्थित है, या फिर मुख्य देशांतर रेखा कहाँ से होकर जाती है। आप शायद ये आप जब भी तैयारी करते हो किसी भी पेपर की, तो ये दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप हमेशा पढ़ते आए हो। फिर आप ये देख सकते हो अगले क्वेश्चन हैं आपके कि सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह कौन सा है, ये सबसे आसान है। फिर आईन अकबरी किसने लिखी है। आप ये देख सकते हो कि रावी <clears throat> क्या बोलते हैं, भूकंप की तरंगों को कौन रिकॉर्ड करता है, इनमें से कौन सा ऐसा है जो भूकंप की तरंगों को रिकॉर्ड करवाता है। फिर ये देख सकते हो आपकी एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील की कौन सी है, गुलामगिरी किसने लिखी थी। ये सब क्या है आपके, ये आसान प्रश्न है। फिर देखिए ये है जैसे कि राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है, यह किसका कथन है। तो देखिए ये चीज़ें, ये प्रश्न ऐसा है किसी का कथन है, ये तो आसानी से याद होता नहीं है, पर फिर भी अगर आपने डिटेल पढ़ा होगा तो होगा, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट में आ गया। फिर आप देख सकते हो कि गायत्री मंत्र का उल्लेख कहाँ है, ठीक, भारत में सेवा कर की अवधारणा के समय वित्त मंत्री कौन था हमारा, और टीचर्स डे कब मनाया जाता है, बाएं हाथ के बल्लेबाज, ये हमारा इसमें किसमें आ गया, जीएस में भी आ गया था कि बाएं हाथ के बल्लेबाज को 200 बार रन आउट करने वाले, आउट करने वाले गेंदबाज कौन थे जी, अश्विन जी थे हमारे। ये सब क्या हैं आपके, ये सब आपके आसान और मीडियम वाले हैं। फिर आप देख सकते हो आपकी भारत की कौन कौन सी संवैधानिक, कौन सी संवैधानिक संस्था नहीं है, कौन सी नहीं है, नीति आयोग नहीं है इसमें, बाकी सब हैं। ये सब आपके क्या हैं, पेपर के क्वेश्चंस के टाइप्स हैं, जिस आधार पे हम cut off बनाने जा रहे हैं कि पेपर आया कैसा था। देखिए पेपर जो आया था वो एवरेज आया था, ना ज़्यादा टफ था ना ज़्यादा वीक था, क्योंकि अगर आप बिना पढ़े भी जाते तो I think सत्तर अस्सी क्वेश्चन कर लेते। जैसे देखिए साइंस में पूछा हुआ, उसमें पूछा हुआ था जनरल में कि ल्यूकेमिया किसकी बीमारी, ल्यूकेमिया आप जानते हो किसकी है, रक्त की बीमारी है।
फिर आप देख सकते हो कि <clears throat> फजाद ए बिल्ड फ़ील्ड कहाँ स्थित है, किसकी खाड़ी में स्थित है? तो ये आंसर तो पता है फारस की खाड़ी में, लेकिन कहाँ? फिर या फिर काला घोड़ा का उत्सव किस शहर में मनाया जाता है? ये थोड़ा क्या थे, हल्के डिफ़िकल्ट क्वेश्चन थे, ज़्यादा नहीं थे। आ, लेकिन जो प्रश्न आर के थे वो आप क्या थे, पढ़े हुए थे आप में के। अब आप देख सकते हो कि कट ऑफ कितनी जा रही है एक्सपेक्टेड। तो साइंस की जो बनी हुई है, देखिए साइंस की जो कट ऑफ बनाई हुई है कुछ इस प्रकार से है कि जो साइंस में जो पेपर आया हुआ था, पेपर कैसा आया हुआ था, जो तीस परसेंट था, तीस मार्क्स, तीस परसेंट जो पेपर था वो क्या था, ईजी था, और पचास परसेंट क्या था, एवरेज था। यानी कि आप ये देख सकते हो अस्सी परसेंट पेपर ऐसा था जो आसान था, ठीक है, अस्सी परसेंट की बात कर रहे हैं, और बीस परसेंट ऐसा था जो डिफ़िकल्ट था, जिसे शायद जैसे मैथ्स में कई क्वेश्चंस थे, ठीक है। अब एक बात है, जो बच्चा साइंस वाला है उसकी जीएस कमज़ोर होती है, वो सभी जानते हैं लैंग्वेज कमज़ोर होती है, तो साइंस वाले के लिए जीएस और लैंग्वेज दोनों कठिन थी, ठीक है, तो उसके वहाँ पे मात खा सकता है। सेकंड आप बात कर सकते हो कि आर्ट का पेपर कैसा था। देखिए आर्ट में जो डिफ़िकल्टी लेवल था वो कुछ इस प्रकार था कि जो आसान थे यहाँ तीस थे, और जो कठिन थे वो भी क्या थे, तीस थे लगभग रीज़न, और एवरेज क्या थे, चालीस परसेंट थे। तो आप देख सकते हो कि सत्तर, चार तीन सात, सत्तर परसेंट पेपर क्या था, इजी, इजी समझ लीजिए, एवरेज था कि आपने कर लिया। तीस परसेंट आर्ट वाले कहाँ मात खाते हैं, आर्ट वाले खाते हैं जहाँ पे आपके साइंस के क्वेश्चन आ जाते हैं और जहाँ पे रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं, यहाँ मार खा देते हैं। इनके लिए जीएस ज़्यादा बढ़िया थी, आर्ट वाले आपका सब्जेक्ट होता ही है तो जीएस आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग थी, ठीक है। तो स्टार्टिंग के जो पचास क्वेश्चन थे उसमें आपका फ़ायदा हो गया और मैथ्स में थोड़ा नुकसान हो गया, क्योंकि जानते हैं आर्ट वालों की थोड़ा सा ज़्यादा नहीं कह सकते, हर किसी के लिए नहीं कह रहा हूँ, लेकिन आर्ट वालों की थोड़ा मैथ्स वीक होती है, तो इसलिए वहाँ पे मात खा रहे हैं। आप देख सकते हो कॉमर्स, कॉमर्स में लगभग जो लेवल था वो कितना था, सेवेंटी फाइव परसेंट क्या था आपका, आसान था कॉमर्स के लिए, और जो बचा पच्चीस परसेंट है वो थोड़ा टफ था, क्योंकि कॉमर्स वाले भी मैथ्स बैकग्राउंड से होते हैं अधिकतर, टेंथ तक तो मैथ्स ही रहती है इनकी, और इलेवन ट्वेल्थ में भी मैथ्स ही पढ़ते हैं लगभग, क्योंकि उनको लेजर लूजर बनाने का है, तो मैथ्स के टच में तो रहते हैं, लेकिन इनकी भी जीएस बहुत कम रहती है। तो उस चक्कर में जो स्टार्टिंग के जो पचास प्रश्न हैं जीएस वाले, वहाँ इनका नुकसान होता है। और लैंग्वेज, भाषा, भाषा यानी कि हिंदी या इंग्लिश, अगर आपने कुछ भी चूज़ किया है वहाँ भी मात खाते हो, तो ये सोच लीजिए कि लगभग जो आपका <clears throat> सौ नंबर का था भाषा वाला, ये आर्ट वालों के लिए सबसे अच्छा आया हुआ था, सौ नंबर यानी कि पचास नंबर की भाषा और पचास नंबर की जीएस आर्ट वाले यहाँ स्कोर करते हैं, जबकि साइंस और कॉमर्स वाले स्कोर करते हैं गणित में, जो आपकी रीजनिंग थी वहाँ और खुद के सब्जेक्ट में। आर्ट वाले खुद के सब्जेक्ट में भी स्कोर करते हैं, लेकिन गणित के कारण पीछे हो जाते हैं। तो ये सब आपका पेपर के बेस पे बनाया हुआ था कि कैसा पेपर है, और फिर देख सकते हैं जो कट ऑफ़ जा रही है वो कितनी जा सकती है। जो साइंस साइड की है जर्नल मेल की, जर्नल मेल की एक सौ बावन और फीमेल की जा सकती है एक सौ अड़तालीस। ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ़ बता रहे हैं, ठीक है। अब ये किसके बेस पे बता रहे हैं, देखिए अगर आप एच एन बी से पढ़े हो तो आपको 20 नंबर का वेटेज मिलता है, जिसे कैंपस वेटेज बोलते हो। आपने एन सी सी या एन एस एस लगाया है तो 8 से 10 नंबर आपके उसके भी जुड़ते हैं, लेकिन कैंपस में सिर्फ एक ही चीज़ लगती है, या फिर कैंपस वेटेज लगेगा या फिर एन सी सी या एन एस एस का वेटेज लगेगा। अगर आप कैंपस में हो तो अगर आप दोनों चीज़ लगा रहे हो तो दोनों चीज़ काम नहीं करेंगे, आपका एक ही वेटेज काउंट होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो उस आधार पर देख लीजिए, ओबीसी की लगभग 131 जाएगी मेल की और 126 जाएगी फीमेल की, एस सी एस टी 118 और 112 मेल और फीमेल, ई डब्ल्यू एस 130 और 125 जा सकती है। ये एक्सपेक्टेड cut off बता, कट ऑफ बता रहे हैं हम। अब आगे देख सकते हो कि कॉमर्स, कॉमर्स की जो जर्नल मेल की है वो 135, फीमेल की 128 जा सकती है, और जो ओबीसी में मेल है 122 और फीमेल 118 जा सकती है, और जो एस सी एस टी है वहाँ 112 से 106, यानी कि मेल 112 जा सकता है और फीमेल 106 जा सकती है। ई डब्ल्यू एस में क्या है, 123 मेल और 116 फीमेल ये जा सकती है। <clears throat> लास्ट बचा है आपका आर्ट, तो आर्ट में देख लीजिए कि आर्ट में जो जर्नल मेल है वो 128, 127 से 128 इसी के आसपास जाएगा, फीमेल 121 जाती है, और ओबीसी एक सौ ग्यारह, एक सौ सत्रह है, एक सौ सत्रह से एक सौ बारह में फीमेल एक सौ बारह पे है, और जो एस सी एस टी का मेल है वो 110 पे, फीमेल 103 पे, और ई डब्ल्यू एस 112 से 106। ये एक्सपेक्टेड का तो बता रहा हूँ, और रियलिटी की बात यह है अगर आपके 110 प्लस नंबर हैं, आप किसी भी कैटेगरी में हो, 110 प्लस नंबर है तो आप उम्मीद रखिए कि आपका बीएड आ जाएगा। अगर आपको सरकारी से करना है, सरकारी यानी कि श्रीनगर HNBGU से, तो HNBGU से करना है तो आपका 130 प्लस नंबर लाना ज़रूरी है। 130 नंबर, 130 से ज़्यादा नंबर लाओगे तो आपका आ सकता है HNBGU में। बाकी आपकी तीन कैंपस हैं, बिरला कैंपस है आपका, फिर बादशाही तौल का है और बी जे आर कैंपस है। तीनों जगह से बी बी एड होता है, वहाँ सीट का डिस्ट्रीब्यूशन अलग-अलग है। आई थिंक 100 जो सीट हैं हमारी वो श्रीनगर में है, 50 पौड़ी में है और 50 टिहरी गढ़वाल में है। तो ये सीट का डिस्ट्रीब्यूशन है, 200 सीट के लिए आप फाइट कर रहे हो आई थिंक. बाकी अगर आपने एंट्रेंस दिया है तो एंट्रेंस के बाद आप कहीं से भी बी एड कर सकते हो। तो जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी इतनी थी। अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.